आपका उच्छा देख करके मैं समझ जाता हूँ कि यहां की जनता ने एक वार फिर से भारतिय जनता पाइटी को आशिरवात देने का मन बना लिया लित्रों ये जो आपने मन बनाया है ये बहुत सही बनाया है ये सही इसलिए नहीं सिर्फ कि मदू स्वामी चुन करके आएंगे और सरकार में जाएंगे ये इसलिए नहीं कि यदरफ़ा जी हमारे नेता है ये इसलिए नहीं कि बोमई जी हमारे मुक्यमंत्री है ये इसलिए नहीं कि आरशोख हमारे नेता हैं ये इसलिए नहीं कि PC मोहन हमारे सांसद है आप ने ये जो निर्णे लिया है मैं आपसे कहना चाहूंगा ये हमारे लिये नहीं ये करनाटक के विकास के लिए जो आपने निर्णे लिया है कि इसमें करनाटक का हित है आप बताइए यही भारत 2014 से पहले कैसा भारत कि 2014 से पहले यह ब्रश्टाचारी भारत था ब्रश्टाचार में हम अग्रसर थे याद करो सब्सक्राइए यह ब्रश्टाचार आज भारत अग्रगडी राज्यों में खड़ा हुए देश में खड़ा हुआ है आज देश आगे बढ़ा है कि नहीं बढ़ा है आज भारत मजबूती के साथ दुनिया के मंच पर अपने हक अदा कर रहा है इस्सेदारी अदा कर रहा है यह बदलता भारत इसलिए इसलिए मोदी जी ने भारत की राजनीती की संस्कृती बदल डागी कॉंग्रेस के जबाने में क्या होता था करप्शन कमिशन क्रिमिलाइजेशन डाइनस्टिक रूर परिवारवाथ मोदी जी ने विकास वाद को आगे बढ़ाया कर दिःवलमेंट है और विकास सबका सत्व का विश्वास का प्रेयाज यानि है दो सबको आगे बढ़ाने का काम कोईюсьय भेदवाव नहीं ए एक और परिवार चाराएं के 24 ऊघ्रेवाद कinaçãoान TV गवार तन मंभा ऌत परिवार से आए हमारे मधुस्वामिय को देखो आम परिवार से आएउ hon कि हमारे आरशोग जी को देखो साधारन घर से आये हुए वह हमारे नेता बने और भारत के साधारन घर से निकला हुआ भारत के यशस्वी प्रदान मंत्री नरेंद्र मोधी बनते हैं सदी कि भारत छोटा नहीं है भारत कमजोर नहीं है यह परिवारवाद वालों ने भारत को छोटा बना दिया भारत को कमजोर अज पारत का सामर्दुटकर करके सामने आ रहा हैं और faculty इसलिए मैं आपको बोलना चाहता हूं कि आप ध्राम में रखिए कि हमारा हिट कोई र्यक्ति में नहीं है हमारा हिट कमल के निशान पर है और कमल के निशान का मतलब पर आपको बताएए आपका इंटरनेशनल एयरपोर्ट केमपे गोडा में टर्मिनल टू पाँच हजार करोर रुपए से बंगलूरू में बन गया कि नहीं बन गया किसी ने नाद प्रभू केमपा गोडा को नहीं पूछा था मोदी जी ने 108 फीट की उनकी मूर्ती लगाई कि नहीं लगाई आप बताएए बंगलूरू से मैसूर को एक्सप्रेस हाईवे बन गया कि नहीं बन गया अंतर राश्टिय सरका बनाए कि नहीं बनाए अब तीन घंटे के बजाए 75 मिनट में बैंगलूर मैसूर बैंगलूर म इस और मैसूर परूंच जाओं अनुर्षिश नमी तभिछ द लकार की इंडिया में जा होगा आप बताइये शिन्मों का में अ एर्पोर्ट बन गया की नीच बन गया आप बताइए के ब्लगावी में रेल्वेट faithful हो रहा है क्या नहीं नहीं हो रहा है ो आप बढाइये बैलगावी में डीपो आगया की नहीं आगए आप बताइए् तुमकूर में एच्डे doc 10 अप्र इस अब भरत का रलाकू हेली कोप्टर बनेगा तो टूमखुर में बनेगा इस बात होसाओं करता है यह अब द olhos टूम कुर में इंड़ास्ट्रियल और ऊई करीडोर बन रहाएं कि नहीं बन रहा है इंड़ास्टियल क्लस्टर बन रहा है कि नहीं तसवीर बदल जाएगी और विकास का नोई कहानी जाएगी इसमें विकास के नेने आयान रखे आप अपाईए मैसोर चन्य हो वन्दे भारत एक को सब्स्क्राइब चल पड़ा कि निफ पड़ा आप बताईए कि एक्सप्रेस वे बन रहा है कि नहीं बन रहा है किसी भी सड़क पर बात करो यहां पांच सो करो रुपए खर्च होगा यहां दो अजार करो रुपए खर्च होगा यहां चार अजार करो रुपए खर्च होगा पहले यह क्यों नहीं खर्च हो रहा था प्रश्टाचार पर प्रश्टाचार और आज विकास की नई कहानी लिखी जारे और मैं ये भी कहूंगा कि करनाटक ने भी अपनी पूरी जिम्मेवारी से काम किया है आज करनाटक अपोरे डाइक इन्वेश्टम ावें याणी विदेश का निवेश 5 नंबर वण पर खड़ा तो करनाटक में निवेश हो रहा है नैकरनाटक कुछ बढायी देता ऐसलु उसी तरीके से इनौवेशन में करनाटक नंबर एक पर है स्टार्ट अफ में करनाटक नंबर एक पर है और अगर मैं भारत की बात करूँ तो आटो मोबाइल में हमने जापान से ओवर टेक करके अब हम तीसरे नमबर पर खाड़ेंगे भारत की अर्थ व्यवस्ता जो दसवे नमबर पर थी आज पांचवे नमबर पर है और हमने ब्रिटेन को भी पचाड़ दिया है यह आपको ध्यान में रखना होगा अगर मैं मोबाइल की बात करूँ 97% मोबाइल भारत में मैनिफेक्चछर हो रहे हैं यह जो एपल कंपनी है ना नामसुना ना एपल का एपल का अब एपल कंपनी भी वह भारत में बन रही है अब एपल पर भी लिखा है मेड इन इंडिया और मैं अगर नाम ठीक ले रहा हूँ फॉक्स कैन या फैक्स कॉन जो कंपनी है उसके साथ बादचीत हुई है बोमई साहब ने बादचीत किये अब करनाटक में भी एपल की कंपनी आएगी और वो भी यहाँ पर मैनिफेक्चर क एक श्रणां करेंगी इस बाद को अको सब्सक्रात does लिए विकास के लिए नहीर आयाम बने आप बताईए प्रदानमंत्रीया करीब योजने में लाखों लोगों को लाब मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है इसलिए गाउं गरीब वंचित पीडित सोशे दलित इन सब को ताकत देने का काम अगर मोधी जी ने किया है तो यहां धर्ती पर उतारने का काम यह डोरप्पा जी और बोमई जी ने किया उसको नीचे तक नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हां हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देख 24.